जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। मैं हरिओम शर्मा आज आपको पुत्र प्राप्ति से संबंधित कुछ जानकारी दूंगा। पुत्र हो या पुत्री, गर्भधारण से संबंधित जानकारी दूंगा। और पुत्र प्राप्ति के लिए सेकंड मंथ पर, जब गर्भधारण का सेकंड मंथ शुरू होता है, उस समय आपको क्या करना चाहिए। पुत्र पुत्री में कोई भेद नहीं होता, लेकिन जिनकी कन्याएं पहले हैं, जो पुत्र प्राप्ति के लिए कोशिश करना चाहते हैं, वही इस उपाय को करें। गर्भधारण के समय विशेष सावधानियां आपको बरतनी होती हैं, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। गर्भधारण से लेकर के और चार महीने या पाँच महीने तक, चार महीने तक किसी को भी पता ना चलने पाए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। बाहर की कोई भी चीज़ आप ना खाएं या किसी की दी हुई चीज़ें कम यूज करें। आप अपने घर का ही भोजन करें, सादा भोजन करें, ज़्यादा मसालेदार या तीखी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें तीन चार महीने तक। संतान प्राप्ति के लिए विशेष रूप से द्वितीय और तृतीय महीना, यानी दूसरा महीना और तीसरा महीना विशेष सावधानी का होता है। इस समय छोटी भी लापरवाही परेशानी खड़ी कर देती है। इस समय आप ज़्यादातर घर में रहें, आराम करें और कुछ बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। जब सेकंड मंथ शुरू होता है, पहले दो तीन दिन या एक हफ्ता निकल जाता है, तब आपको शिवलिंग के बीजों का प्रयोग करना चाहिए। थोड़े से शिवलिंगी के बीज ले आएँ, उनको आप या पिसा हुआ पाउडर भी मिल जाता है पतंजलि शॉप से, वहाँ से आप पिसा हुआ पाउडर भी ला सकते हैं। और उनको लगातार तीन दिन या पाँच दिन गाय के दूध के साथ प्रयोग करना है आपको। वैसे गंगा जल से भी ले सकते हैं, लेकिन गाय का दूध मिलता है तो वो ज़्यादा बेस्ट रहता है। गाय बछड़े वाली होनी चाहिए, जिसके नीचे बछड़ा हो, और यह दूध आपको ताज़ा लेना होता है सूर्योदय से पहले। इस समय आपके आसपास कोई ना हो, और अगर संभव हो सके तो जब आप ये ले रहे हो तो भगवान कृष्ण के लड्डू गोपाल जी की जो बाल रूप है, भगवान कृष्ण का जो बाल रूप है उसके दर्शन करें, या किसी लड़के का भी आप या अपने हस्बैंड का किसी का भी जो है मुख देख सकते हैं। इस टाइम जब आप इसका प्रयोग कर रहे हो, ये उपाय हैं और अचूक उपाय होते हैं, इनके बारे में किसी को भी पता नहीं होना चाहिए। जब आप प्रयोग कर रहे हो तो इसके बारे में आप किसी को भी जानकारी ना दें। यह आप तक ही या आपके हस्बैंड तक, मियाँ बीवी दोनों के बीच में ही यह बात रहनी चाहिए, वाइफ और हस्बैंड के बीच में। दूसरा प्रयोग, द्वितीय महीने पर आप नारियल बीज का प्रयोग कर सकते हैं। नारियल बीज का भी प्रयोग शुभ माना जाता है और यह बहुत ही शुभ है।
द्वितीय महीना जब प्रारंभ हो तो प्रति सोमवार की सोमवार को ओम नमः शिवाय लिख करके बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाएं और जब शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ा रहे हैं तो वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय का जाप करें। उसके बाद में आप बेलपत्र वह लेकर के आएँ, जो शिवलिंग पर चढ़ा हुआ बेलपत्र है वह वापस ले लें और जब लेडीज रात में सो रही हो तो करीबन एक घंटे उस बेलपत्र को पेट पर रख लेना चाहिए। लगातार तीन सोमवार या चार सोमवार यह प्रयोग करना चाहिए। इसके करने से शीघ्र ही आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। विशेष रूप से इन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। पुत्र प्राप्ति के लिए गर्भधारण से लेकर के और डिलीवरी तक प्रतिदिन हरवंश पुराण का पाठ श्रवण करना चाहिए। हरवंश पुराण का पाठ बहुत ही शुभ माना जाता है। जो व्यक्ति हरवंश पुराण का पाठ सुनता है, श्रवण करता है, उसको पुत्र की प्राप्ति अवश्य होती है। यह गर्भधारण से पहले से ही आप शुरू कर दें और प्रतिदिन लगातार आप हरवंश पुराण का पाठ जरूर श्रवण करें। हरवंश पुराण की वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वह आप जरूर सुनें। पुत्र प्राप्ति में कई प्रकार की रुकावटें आ जाती हैं, इसलिए आप कुंडली जरूर चेक कराएं। कुंडली का थोड़ा सा चार्ज लगता है, वह दे करके आप कुंडली चेक करा सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा, वहाँ से आप नंबर, व्हाट्सअप नंबर है, वह लेकर के आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो सेकंड मंथ जब शुरू हो तो इन बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखना है और अपनी दिनचर्या को आप मेंटेन रखें और भगवान के नामों का उच्चारण करते रहें। उपाय मैं समय समय पर आपको बताता रहता हूँ, उन उपायों का आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे तो भगवान की कृपा से शीघ्र ही आपकी पुत्र प्राप्ति की मनोकामना पूरी होगी। तो इस प्रयोग को वही करें जिनके पहले से कन्या हैं, पुत्री हैं। पहली बार शादी के पहली बार जो भी गर्भ धारण कर रहे हैं तो वो इस प्रयोग को ना करें। जय श्री कृष्ण।